supreme court के फाइनल ऑर्डर के बाद बहुत सारे लोगों के मन में कंफ्यूजन था कि उनके loan अकाउंट को NPA में कन्वर्ट किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। अगर NPA में कन्वर्ट किया जाता है तो वो डेट कौन सा होगा, सितंबर 2020 या 23 मार्च 2021? कब से उनके loan अकाउंट को NPA में कन्वर्ट किया जाएगा? अभी आपको पता होगा कि विशाल तिवारी जी ने supreme court में एक पीआईएल दर्ज किया है NPA अकाउंट को लेकर। उनकी मांग है जो कैलकुलेशन हो 23 मार्च 2021 के बाद किया जाए। तो इसी पे आरबीआई ने फाइनली अपना अपडेट दिया है। तो बेसिकली तीन अपडेट है। अगर पहले अपडेट की बात करें तो 30 जून 2020 से पहले किसी भी loan अकाउंट को NPA में कन्वर्ट नहीं किया जाएगा। अब NPA अकाउंट मैनुअली कन्वर्ट नहीं किया जाएगा, एक आईटी बेस्ड क्लासिफिकेशन होगा, उसके बाद ही आपके loan को NPA में कन्वर्ट किया जाएगा। और तीसरा, 30 जून 2021 के बाद अगर आप अपने LOAN EMI की पेमेंट नहीं करते तो बैंक एनबीएफसी कंपनी कंटिन्यू आपको मैसेज के द्वारा अलर्ट करते रहेगी कि आपने अपने ईएमआई को पे नहीं किया है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि बहुत सारे लोगों के मन में कंफ्यूजन था कि उनके loan अकाउंट को NPA में कब कन्वर्ट किया जाएगा। तो यहाँ आरबीआई ने क्लियर कर दिया है कि अभी तक आप परेशान थे कि आपके loan अकाउंट को मार्च के बाद ही NPA में कन्वर्ट कर दिया जाएगा, तो यहाँ परेशान होने की कोई बात नहीं है। आपके loan अकाउंट को 30 जून 2021 के बाद ही NPA में कन्वर्ट किया जाएगा। 1 जुलाई 2021 के बाद आपके loan का क्लासिफिकेशन होगा, तब ये डिसाइड करेगी बैंक कि आपके loan को NPA में डालना है या नहीं डालना है। ये जो पूरा प्रोसेस होगा, आप दूसरे पॉइंट की बात करें, जो पूरा प्रोसेस होगा ये मैनुअली नहीं होगा। यहाँ पे बैंक और एनबीएफसी कंपनी किसी भी loan अकाउंट को NPA में कन्वर्ट नहीं कर सकते। इस loan अकाउंट को NPA में कन्वर्ट करने के लिए आईटी बेस्ड क्लासिफिकेशन होगा, ये Automatic जनरेटेड होगा। यहाँ पे जो आईटी बेस्ड सिस्टम ये खुद डिसाइड करेगा कि आपके loan को NPA में कन्वर्ट करना है या नहीं करना है। ये खुद डिसाइड कैसे करेगा, तो इस पर कुछ स्टेप्स है, मैं उनको आपके साथ शेयर कर देता हूँ। सबसे, सबसे पहले ये चेक करेगा आपके loan को। यहाँ पे loan वेरिफिकेशन होगा, ये किस तरह का loan है, पर्सनल loan है, कार loan है, सिक्योर loan है या अनसिक्योर loan है, इसको NPA में कन्वर्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तब जाके डिसाइड किया जाएगा कि आपके loan को NPA में कन्वर्ट किया जाए या नहीं किया जाए। अगर दूसरे, अगर दूसरे पॉइंट की बात करें तो यहाँ एसेट्स क्लासिफिकेशन होगा। जो भी एसेट्स है जो आपने कोलेटरल रखा है बैंक के पास loan देते समय, उसका क्लासिफिकेशन होगा कि इस एसेट से उतना रिकवरी हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, उसके बाद जाके ही आपके loan अकाउंट को NPA में डाला जाएगा। अगर तीसरे पॉइंट की बात करें तो रिस्क रेशियो, जो भी loan है जो आपको मिला हुआ है वो बैंक पहले उसके रिस्क रेशियो को देखेगा कि यहाँ पे loan डूबने के कितने आसार हैं और कितना यहाँ से निकलने के आसार हैं, आपका क्या जॉब प्रोफाइल है, क्या आप अपने ईएमआई को फर्दर दे पाओगे या नहीं दे पाओगे।
उसके बाद ही बैंक डिसाइड करे कि आपके loan को बैड loan में डालना है या आपके loan अकाउंट को NPA में कन्वर्ट करना है। चौथे पॉइंट की बात करें तो पूरा क्लासिफिकेशन होगा, ये IT base होगा। यहाँ पे कोई भी मैनुअली हस्तक्षेप नहीं होगा। पहले क्या होता था कि आपके जो रिकवरी एजेंट है आपको डराते धमकाते थे, अगर आप अपने ईएमआई को नहीं पे करोगे तो 90 डेज़ के बाद हम आपके loan अकाउंट को NPA में डाल देंगे। अब वो ऐसा नहीं कर पाएंगे। जो पूरा सिस्टम होगा ये IT based होगा। यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपके loan अकाउंट को NPA में डाला जाएगा। सबसे पहले उनका जो क्लासिफिकेशन का जो पूरा प्रोसेस है उसमें आप जाते हो, उसके बाद ही आपके loan अकाउंट को NPA में डाल उसके बाद ही आपके loan अकाउंट को NPA में डाला जाएगा, अन्यथा किसी के भी loan अकाउंट को NPA में नहीं डाला जाएगा। तो फाइनल और फाइनल पॉइंट की बात करें, जो पूरा प्रोसेस है 30 जून 2021 के बाद ही इम्प्लीमेंट किया जाएगा। अगर 30 जून 2021 तक आपने अपने LOAN EMI की पेमेंट नहीं करते तो बैंक यहाँ पे आपको हर LOAN EMI की रिमाइंडर भेजेगा। अगर आपका loan अकाउंट NPA में जाता है उसके बाद भी अपने LOAN EMI की आप पेमेंट नहीं कर रहे हो तो बैंक आपको यहाँ पे रिमाइंडर भेजेगा डेली एसएमएस के द्वारा, ये कंटिन्यू भेजा जाएगा। ये कुछ थे आरबीआई के तरफ से कुछ पॉइंट्स जो उन्होंने फाइनली NPA अकाउंट को लेके आपके सामने शेयर किए हैं। यहाँ बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन था कि उनके loan अकाउंट को NPA में डाला जाएगा या नहीं डाला जाएगा, क्योंकि बैंक तरह तरह से आपको डरा रहे थे, रिकवरी एजेंट भी आपको काफ़ी ज़्यादा परेशान कर रहे थे। तो फाइनली आपके loan अकाउंट को 30 जून तक राहत मिल गई है। अब कोई भी बैंक और एनबीएफसी कंपनी आपके loan अकाउंट को NPA नहीं कर सकता। ये IT based classification होगा, उसके बाद ही आपके loan अकाउंट को NPA में कन्वर्ट किया जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आज का अपडेट आपको अच्छा लगा। अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दें। मैं इसी तरह की और भी वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ, तो मेरे चैनल को subscribe कर सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।